Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 21 है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 21 है जो कि हम पढ़ रहे हैं chemistry Bsc आपका सेकेंड सेमेस्टर की बात कर रहे हैं यहाँ पर। और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इनको हम एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। जो भी आपका यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, इसके बारे में हम बात करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे क्या क्या है जिगलर नाटा, क्या होता है आपका। कह रहा है जिगलर नाटा उत्प्रेरक क्या है, जिगलर नाटा कैटलिस्ट क्या है, ये आपको बताना है। और जिगलर नाटा बहुलीकरण पर, बहुलीकरण पर टिप्पणी लिखनी है। जिगलर नाटा क्या है और जिगलर नाटा बहुलीकरण पर क्या करनी है, आपको टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, एक नोट लिखना है किस पर, जिगलर नाटा बहुलीकरण पर। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जो आपका जिगलर नाटा है ये आपका है क्या, ठीक है, जिगलर नाटा क्या है आपका। तो जिगलर नाटा एथिलीन और प्रोपिलीन का बहुलीकरण उच्च दाब व उच्च ताप पर संभव है, ठीक है, उच्च दाब व उच्च ताप पर ही संभव है। किसका, एथिलीन और प्रोपिलीन का। किसका, एथिलीन और प्रोपिलीन का, ठीक है। टू कार्बन और थ्री कार्बन, टू कार्बन और थ्री कार्बन के जो हाइड्रोजन होते हैं, जो हाइड्रोकार्बन होते हैं, उनका जो आप बहुलीकरण है वो कब संभव है, उच्च दाब और उच्च ताप। इसके लिए आपको हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की आवश्यकता होती है। कार्ल जिगलर जो कि क्या थे, एक साइंटिस्ट थे। कौन थे, कार्ल जिगलर और नाटा, ये भी आपके साइंटिस्ट थे। तो यहाँ पर जिगलर नाटा मतलब दो साइंटिस्ट, एक कौन है कार्ल जिगलर, दूसरे कौन है आपके नाटा। तो इनका क्या लिया गया है, कार्ल का जिगलर और नाटा का नाटा, तो बन गया जिगलर नाटा, ठीक है। ये दोनों वैज्ञानिक आपके एक साथ में जुड़ जाते हैं ने, ठीक है। इन दोनों ने यह सुझाया कि यह बहुलीकरण सामान्य दाब पर किसी अक्रिय विलायक में स्टीरियो स्पेसिफिक संकुल ठोस उत्प्रेरकों, ठीक है, जो कि संक्रमण धातु क्लोराइड, जो क्या होंगे, ठोस उत्प्रेरक होंगे और क्या होंगे, संक्रमण धातुओं के क्लोराइड होंगे, जैसे आपका T I C L four, Z N O R का होल फोर हो गया आपका आदि, तथा सह उत्प्रेरक, ठीक है, इसके साथ में इसको उत्प्रेरित करने वाले कुछ को कैटलिस्ट होंगे, वो कौन से होंगे आपके, एल्किल धातु होंगे आपकी, आर थ्री एल हो गया, L I A L H four हो गया, ठीक है, लिथियम एल्यूमिनियम हो गया आदि से बने होते हैं की उपस्थिति में संभव है। तो इन्होंने बताया था किसने, जिगलर और नाटा, इन दोनों क्या बताया था। सबसे पहले क्या पढ़ा था कि जो एथिलीन है और प्रोपिलीन है, इनका बहुलीकरण उच्च ताप और उच्च दाब पर ही संभव है। लेकिन जो आपके जिगलर नाटा वैज्ञानिक थे, इन्होंने ये बताया था, सुझाव दिया था कि यह बहुलीकरण कौन सा, एथिलीन और प्रोपिलीन वाला जो बहुलीकरण है, ये सामान्य दाब पर, किस पर, सामान्य दाब पर कब संभव है, किसी अक्रिय विलायक में, कैसा आपका सॉल्वेंट हो, अक्रिय सॉल्वेंट हो, ठीक है। संकुल ठोस उत्प्रेरकों जो कि कौन से होंगे आपके ठोस उत्प्रेरक आपके कौन से होंगे, धातु क्लोराइड होंगे, ठीक है। कौन से संक्रमण धातुओं के क्लोराइड होंगे, जो कि आपका क्या होगा T I C L four हो सकता है और जिरकोनियम ओ आर का होल फोर हो सकता है, ठीक है। इस तरह के आपके सं, क्या होंगे संकुल ठोस उत्प्रेरक जो कि संक्रमण धातुओं के होंगे। इनके साथ में एक सह उत्प्रेरक भी होगा, क्या होगा, वो उत्प्रेरक है और इनके साथ में क्या होगा एक सह उत्प्रेरक जो उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को बढ़ाएगा, उत्प्रेरक रिएक्शन की क्रियाशीलता को बढ़ाएगा, ठीक है। तो सह उत्प्रेरक आपके क्या होंगे, जैसे धातु हो गया, ठीक है, एल्किल धातु हो गया, क्या होगा आर थ्री एल एल्किल, ये क्या है आपका एल्किल ग्रुप है, ये क्या आपका धातु है, और ये आपका क्या है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तो ये क्या है आपके सह उत्प्रेरक की उपस्थिति में संभव है। इनकी उपस्थिति में जो है ये आपका एथिलीन और प्रोपिलीन का बहुलीकरण संभव हो सकता है, ठीक है। ये किसने कहा था, जिगलर और नाटा ने कहा था। इतनी बात आपको याद रखनी है। कह रहा है एक प्रारूपिक जिगलर उत्प्रेरक, एक क्या था आपका टिपिकल जिगलर, जिगलर उत्प्रेरक है, क्या है T I C L four A L C two H five का होल फोर, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यही आपका जिगलर नाटा कैटलिस्ट के नाम से जाना जाता है। T I C L four क्या होता है आपका T I C L four और क्या है आपका ए एल और ब्रैकेट में क्या हो जाएगा आपका सी टू एच फाइव का होल फोर, इसी को जिगलर नाटा कैटलिस्ट के नाम से जानते हैं, ठीक है। किसको, T I C L four A L bracket में क्या है आपका सी टू एच फाइव का होल फोर, इसी को जिगलर नाटा कैटलिस्ट कहते हैं। इस प्रकार जो उत्पाद बनता है उसे स्टीरियो स्पेसिफिक उत्पादों की मात्रा अधिक होती है। अब जो आपका उत्पाद बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा, उसमें स्टीरियो स्पेसिफिक पदा उत्पादों की मात्रा कैसी होगी, अधिक होगी, ठीक है। उसमें जो आपके उत्पाद होंगे वो कैसे होंगे, त्रिविम में ज्यादा होंगे। यह बहुलक उच्च दाब वाले बहुलक से काफी भिन्न होता है। अब जो बहुलक बनेगा वो इस वाले से, ठीक है भाई, उच्च दाब पर और उच्च दाब की रिक्वायरमेंट थी पहले, लेकिन जिगलर ने क्या कर दिया, एक कैटलिस्ट दिया, ठीक है। इसकी उपस्थिति में जो आपका बनेगा वो कैसा होगा, उच्च दाब वाले बहुलक से कैसा होगा, काफी भिन्न होगा, ठीक है। दोनों में क्या होगा, डिफरेंट होगा। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो कह रहा है इस विधि द्वारा प्राप्त हुए पॉलीथीन उच्च दाब वाले बहुलीकरण से प्राप्त हुए पॉलीथीन से काफी भिन्न होते हैं, ठीक है। अब दोनों विधि हैं, एक जिगलर ने दी थी, एक पहले आपकी प्रिपेयर्ड हो चुकी थी जो कि हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर इन, इन दोनों का बहुलीकरण होना संभव था। जिगलर ने क्या कर दिया, जिगलर ने क्या कहा, इन्होंने कहा इसको सामान्य दाब पर भी कराया जा सकता है। कब, सामान्य दाब पर भी कराया जा सकता है, ठीक है। तो उन्होंने इसके लिए एक उत्प्रेरक दे दिया T I C L four L और ब्रैकेट में क्या होगा सी टू एच फाइव का होल फोर, ये इन्होंने क्या दिया, एक उत्प्रेरक दे दिया। इसकी उपस्थिति में क्या होगा, कम दाब पर भी आपका ये बहुलीकरण संभव है। तो इन दोनों दाबों पर जो आपका पॉलीथीन बनेगा वो दोनों कैसे होंगे, एक दूसरे से डिफर होंगे, भिन्न होंगे, ठीक है, यही कह रहा है, ठीक है।
पॉलीथीन काफ़ी दो जो है भिन्न होते हैं। इस पॉलीथीन का अणुभार कितना होगा? इस पॉलीथीन का अणुभार आपका यहाँ पर दे रखा है दस हजार से लेकर तीस हजार, जिसमें अशाखित धातुओं अणुओं की संख्या अधिक होती है। इनका अणुभार आपका कितना होगा? दस से लेकर तीस हजार तक हो सकता है, जिसमें क्या है, अशाखित अणुओं की संख्या, यानी कि इसमें ऐसे अणु होते हैं जिनमें ब्रांचिंग नहीं होती है, ठीक है, ये सीधी रेखा में आपको देखने को मिलते हैं। कह रहा है यह दृढ़, स्ट्रॉन्ग, लचीले, फ्लेक्सिबल और उच्च घनत्व वाले होते हैं। दृढ़ भी होते हैं, कठोर भी होते हैं और ये लचीले भी होते हैं, ठीक है, ठीक है, फ्लेक्सिबल भी होते हैं। और इनका जो है डेंसिटी वो कैसा होता है आपका, हाई डेंसिटी वाले ये जो है पॉलीथीन होते हैं। इस पर अम्लों और क्षारों की कोई क्रिया नहीं होती है, अम्ल क्षार इस पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ते हैं या अम्ल क्षार का इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यह एक उत्तम विद्युत रोधी होता है। कैसा होता है? उत्तम विद्युत रोधी होता है। क्या वे पॉलीथीन की बात कर रहे हैं, ठीक है, जिसका उपयोग पाइप बनाने तथा तारों के विद्युत रोधन में होता है। किसमें? जिससे पाइप बनाए जा सकते हैं और तारों का विद्युत रोपण, यानी कि तारों के ऊपर जो आपका लेयर चढ़ा दी जाती है प्लास्टिक की, ठीक है। इसी प्रकार इस विधि द्वारा प्राप्त हुई पॉलीप्रोपिलीन अधिक मजबूत व हल्का होता है। इस विधि में जो आपको पॉलीप्रोपिलीन मिलेगा वो कैसा होगा? स्ट्रांग होगा आपका और कैसा होगा? हल्का होगा, ठीक है, लाइट वेट होगा। इसका उपयोग फिल्मों को लपेटने तथा रस्सियों के बनाने में किया जाता है, ठीक है, फिल्मों को लपेटने और रस्सियों के बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, जो आपका जिगलर नाटा की उपस्थिति में पॉलीथीन बनता है उसका, ठीक है। कह रहा जिगलर नाटा बहुलीकरण। अब हम बात करेंगे जिगलर नाटा पॉलीमराइजेशन की। जिगलर नाटा का जो पॉलीमराइजेशन होता है, बहुलीकरण होता है, वो कैसे होता है, इसको जानेंगे। कह रहे हैं जिगलर नाटा बहुलीकरण किस प्रकार से होता है, ठीक है, यह अभी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है, यह ठीक प्रकार से स्पष्ट नहीं है, ठीक है, होता है लेकिन किस प्रकार होता है पूरी तरह से अभी ये स्पष्ट नहीं है। यह माना जाता है कि धातु और वृद्धि करने वाले एल्किल समूह के मध्य बंध में एल्कीन अणु प्रवेश कर जाता है, ठीक है, ये एक संकल्पना है या हाइपोथेटिकल प्रोसेस है, या इसको माना जाता है। क्या माना जाता है कि धातु और वृद्धि करने वाले एल्किल समूह, ठीक है, कोई भी आपका एल्किल समूह हो सकता है, ठीक है, एथेन, मैथेन, प्रोपेन, कुछ भी हो सकता है, के बीच में, किसके बीच में? धातु, मान लो ये कोई कोई क्या है आपकी धातु और वृद्धि करने वाले एल्किल समूह, ठीक है, यही तो वृद्धि कर रहे हैं, मतलब इनकी तो चयन होगी, तो इनके बीच में, ठीक है, एल्किल समूह और वृद्धि कर, धातु और वृद्धि करने वाले एल्किल समूह के बीच में, इन दोनों के बीच में जो ये बॉन्ड होगा, ठीक है, बंध में एल्कीन अणु, अब इसमें क्या होगा, आपका कोई एल्कीन अणु जो है इसमें प्रवेश कर जाएगा, ठीक है। मेटल और मेटल के बीच बने कार्बन, मेटल और कार्बन के बीच बना बॉन्ड, उसके बीच में आपका कोई दूसरा एल्किन जो है प्रवेश कर जाएगा, ऐसा माना जाता है। उदाहरण के लिए अगर बात करें तो कह रहा है पॉलीथीन का निर्माण निम्न प्रकार प्रदर्शित किया जा सकता है। तो किस तरह से पॉलीथीन का निर्माण है दिखाया गया है यहाँ पर, उसको हम देखेंगे। तो यहाँ पर आपका दे रखा है, इसको छोटा कर लेते हैं, ये आ गया। तो ये आपका दे रखा है, यहाँ पर कोई आपका क्या है, मेटल है, आपका क्या है, मेटल है आपका, ये क्या है आपका एल्कीन है, कोई एल्केन है, ठीक है, और ये क्या है आपका एल्कीन है, क्या है आपका एल्कीन है, ठीक है। तो मेटल और मेटल से लगा हुआ जो, जो आपका क्या कर रहा है, चेन की वृद्धि कर रहा है, ठीक है, एल्केन है, ठीक है, मेटल से लगा हुआ, मेटल से लगा हुआ वृद्धि करने वाला जो आपका एल्कीन ग्रुप है, उसके बीच में यहाँ पर जो आपका एल्कीन होगा, ठीक है, एल्कीन का मॉलिक्यूल प्रवेश कर जाएगा इसके बीच में, ठीक है, ये मॉलिक्यूल इसके बीच में, चाहे यहाँ पर चाहे यहाँ पर, ठीक है, दोनों जगह पर कहीं भी लग सकता है, ठीक। तो यही क्या हो जाएगा, ऐसा ही माना जाता है कि इस तरह से जो है ये प्रोसेस इस तरह से होती है, लेकिन पूरा पूरी तरह से ये जो है स्पष्ट नहीं है, ऐसा कहा जाता है। तो ये जो आपका एल्कीन का मॉलिक्यूल है ये आपका इसके बीच में भी जा सकता है और आपका यहाँ पर भी जा सकता है, ठीक है, दोनों में किसी एल्केन के बीच, किसी एल्केन और धातु के बीच में ये इंसर्ट हो सकता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसके आगे की, तो यहाँ पर ये प्रोसेस है, ठीक है, ये पाई कॉम्प्लेक्स बन रहा है, मतलब कि जो आपका मेटल है और जो आपका एल्कीन है, इन दोनों के बीच में क्या है, अभी बॉन्डिंग होने वाली है, ठीक है। यानी कि मेटल पे कैसा आ जाएगा आपका माइनस का चार्ज आ जाएगा, और इस वाले एक कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका प्लस का चार्ज आ जाएगा। कब, जब ये एल्कीन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा तब, ठीक है, एल्कीन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा, यानी कि एक बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉनों से बना हुआ है ये, तो मेटल क्या करेगा, इसके दोनों इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच लेगा और इस पे किसी एक कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका पॉजिटिवली चार्ज आ जाएगा, ठीक है। और इसी को हम क्या कहेंगे, इस स्टेज को हम कहते हैं पाई कॉम्प्लेक्स। क्या है ये आपका कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, अभी पूरी तरह से ये नहीं है कि जो एल्कीन ग्रुप है वो कहाँ एंटर किया हुआ है, ठीक है, अभी आपका एल्कीन ग्रुप एंटर नहीं किया हुआ है, ठीक है, ये आपकी कंडीशन यहाँ पर बन गई है, ठीक। अब देखो क्या हो सकता है, ये जिस पे कैसा आ गया, मेटल पे आपका माइनस का चार्ज आ गया और किसी एक कार्बन पे आपका कैसा आ जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज आ जाएगा, ठीक। अब क्या होगा, अभी जो एल के एथिल समूह है इसका क्या होगा, अभिगमन होगा। अभी आपका यहाँ भी जा सकता है और यहाँ भी जा सकता है, ठीक है, किसी एक साइड में आप इसको इंसर्ट करा सकते हो। तो मान लो ये जो आपका एल्किन, एल्कीन का जो था एथिल समूह है, ये आपका मान लो इधर जा रहा है, ठीक है, फर्स्ट कार्बन और धातु के बीच में, तो ये क्या होगा, ये आपका बीच में आ जाएगा C H two C H two, क्या आ जाएगा, ये जो C H two C H two है वो यहाँ पर आपका आ जाएगा और बाकी C H two C H three आगे रहेगा, ठीक है। तो ये आपका आ गया C H two C H two, ये आपका क्या था, इंसर्ट करा, करा हुआ, ये इंसर्ट करा हुआ आपका एथिल समूह है। और ये क्या है, ये आपका वही समूह है जो मेथिल, जो मेटल से पहले लगा हुआ था, ठीक है। तो इस तरह से यही माना जाता है कि अगला आने वाला जो आपका एल्कीन ग्रुप होगा वो क्या होगा, मेटल से लगे हुए वृद्धि करने वाला जो एल्किल समूह होगा उन दोनों के बीच में क्या इंसर्ट कर जाता है, या उन दोनों के बीच में क्या हो जाता है, ये लग जाता है जाके, ठीक है। जिगलर नाटा के द्वारा यही माना गया है, ठीक है। लेकिन ये पूरी तरह से पता नहीं है कि ये रिएक्शन आपकी कैसी होती है, ये भी कहा गया है। इसके बाद में मान लो दूसरा मॉलिक्यूल आ गया, ठीक है, कोई दूसरा आपका एल्कीन आ गया, वो किस तरह से, वो भी सेम इसी तरह से आपका इंसर्ट करेगा। ये आपका क्या आ गया, कोई दूसरा एल्कीन का मॉलिक्यूल आ गया है, ये क्या करेगा, ठीक उसी तरह से मेटल और ये आपका एल्कीन है, तो यहाँ पर भी आपका एक पाई कॉम्प्लेक्स बनेगा। मीन्स जो आपका एल्कीन के बीच में जो डबल बॉन्ड है, एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएंगे आपके मेटल की ओर, और किसी एक कार्बन पे कैसा आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। अब ये क्या करेगा, जहां पर जिस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट होगा वो कार्बन जाके मेटल से जुड़ जाएगा और ये श्रृंखला थोड़ी आगे की ओर खिंच जाएगी, ठीक है। तो क्या बनेगा, ये C H two C H two इसमें आपका एक बार और इंसर्ट कर जाएगा, तो C H two C H two कितने हो जाएंगे, दो तीन और दो और लग जाएंगे आपके, तो C H two C H two C H two. अब फिर लगा लो आपका सी एच टू और सी एच टू कितने हो गए, one two three four five, और आपका एक आ गया सी एच थ्री, ठीक है। और नीचे आपका इस वाले कार्बन से सी एच टू और सी एच थ्री आपका यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कुछ इस तरह से बन जाएगा, ठीक। तो ये आपका एथिन ग्रुप यहाँ पर आपका इंसर्ट कर गया, ठीक है। ये आपकी यहाँ पर एक कंडीशन बनती थी सी एच टू और सी एच थ्री, इस पे कैसा आता था आपका माइनस का, और यहाँ पर आपका C H two single bond C H two, इस वाले कार्बन पे कैसा आता था प्लस का। अब इसके बाद ये क्या करता था, अभिगमन करता था, हमने यहीं पर लगा दिया था, कोई दिक्कत नहीं। अभी क्या करेगा, ये अभिगमन करेगा, ये कार्बन से लग जाएगा, बस, ओ सॉरी मेटल से लग जाएगा जाके आपका। और वन टू थ्री फोर कितने हो गए, दो ये हो गए, तीन चार पाँच, पाँच सी एच टू ग्रुप लगेंगे, एक दो तीन चार, एक सी एच टू और ये आपका सिक्स क्या हो जाएगा सी एच थ्री। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, एक लंबी श्रृंखला बन जाएगी, ठीक है। ऐसा कहा जाता है जिगलर नाटा बहुलीकरण में।
अब क्या होगा, अभिक्रिया की पुनरावृत्ति, यानी कि इसी तरह से अभिक्रिया और आगे बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, और क्या मिलेगा हमें, एक बहुलक मिलेगा। क्या मिलेगा, एक बहुलक मिलेगा, ठीक है, पॉलीमर का फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसे कहते हैं जिगलर नाटा बहुलीकरण। क्या कहते हैं, तो ये पूरी प्रोसेस आपकी कहलाती है जिगलर नाटा बहुलीकरण, जिसमें दो साइंटिस्ट हैं आपके, एक जिगलर और दूसरा क्या है आपका नाटा, ठीक है, ये दोनों वैज्ञानिक के नाम है, इस बात को ध्यान रखना है। इस प्रकार प्राप्त होने वाला उत्पाद सीधी श्रृंखला वाला बहुलक होता है। अब यहाँ पर जो आपका प्रोडक्ट मिलेगा वो कैसा होगा, एक सीधी श्रृंखला वाला होगा, एक लीनियर फॉर्म में होगा, ठीक है, रेखीय अवस्था में होगा। कहना जो मुक्त मूलक प्रक्रम द्वारा प्राप्त होने वाले बहुलक से भिन्न होता है। किससे भिन्न होता है, मुक्त मूलक यानी कि फ्री रेडिकल के द्वारा जब बनता है उससे ये कैसा होगा, फिर इस, उससे ये डिफरेंट होगा, यानी कि भिन्न होगा, क्योंकि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर आयंस की फॉर्म में बढ़ रहा है। किसकी फॉर्म में बढ़ रहा है, आयंस की फॉर्म में बढ़ रहा है, ठीक है। कह रहा है जिसकी शाखा युक्त संरचना होती है, इसकी संरचना कैसी होगी, शाखा युक्त होगी। और कह रहा है इसके अलावा जिगलर नाटा बहुलीकरण प्रक्रम की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है, इसकी एक इंपॉर्टेंट जो है विशेषता है वो क्या है, कह रहा है इसमें बहुलक श्रृंखला में एकलक एकलक इकाइयों के जुड़ने के तरीके पर त्रिविम रासायनिक नियंत्रण क्या होता है, कह रहा है इसमें बहुलक श्रृंखला के एकलक इकाइयों के जुड़ने के तरीके पर क्या होता है, त्रिविम त्रिविम रासायनिक नियंत्रण यानी कि स्टीरियोकेमिकल कंट्रोल रहता है, ठीक है। क्या रहता है आपका, स्टीरियोकेमिकल कंट्रोल रहता है, यानी कि अगला आने वाला जो आपका ग्रुप होगा, एल्किन होगा, वो कहाँ पर लगेगा, ये कंट्रोल रहता है इसमें, ठीक है। ये इसकी विशेषता है या महत्वपूर्ण बात है। कह रहा है बाइनल बहुलीकरण में तीन भिन्न प्रकार के शीर्ष से पूंछ बहुलक संभव है। किसमें, पॉलीविनाइल, विनाइल की अगर हम बात करें, किसकी, वाइनल बहुलीकरण की बात करें तो इसमें तीन भिन्न प्रकार के शीर्ष से पूंछ कहाँ होंगे, हेड टू टेल कहाँ होंगे आपके, हेड टू टेल बहुलक संभव है, ठीक है। किसमें, बाइनल बहुलीकरण में, ठीक है, किसमें, बाइनल बहुलीकरण। C H two double bond C H single bond आपका क्या होगा, यहाँ पर क्या लगा लो आप, मेटल लगा लो, ठीक है। तो ये जो आपका पोर्शन होता है ये, ये आपका क्या होता है, वाइनल कंडीशन होती है, ठीक है, विनाइल कंडीशन होती है। सी एच के पास में यहाँ पर आप कुछ भी लगा सकते हो, इससे जोड़ सकते हो मेटल। तो इस अवस्था में क्या होता है, शीर्ष से हेड, ठीक है, कहाँ चलता है आपका, से टेल, हेड टू टेल बहुलक बनने की संभावना अधिक रहती है। तो ये तो था आपका जिगलर नाटा उत्प्रेरक क्या है, ठीक है, क्या पढ़ा था आपने, टी आई सी एल क्या पढ़ा था।
T I C L four क्या पढ़ा था आपने? T I C L four A L bracket में क्या था आपका? सी टू एच फाइव का होल फोर, जिसे जिगलर नाटा कैटलिस्ट कहते हैं। क्या था? T I C L four और ए एल ब्रैकेट में क्या था आपका? सी टू एच फाइव का होल फोर, यही होता है आपका जिगलर नाटा कैटलिस्ट, ठीक है, जिगलर नाटा कैटलिस्ट। तो ठीक है, इसकी उपस्थिति में जो आपका पॉलीमर है किसका था आपका, किस किस की रिएक्शन कर रहे थे? एथिलीन की और प्रोपिलीन की, जो कि हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पर ही संभव था इन दोनों का बहुलीकरण। लेकिन जिगलर नाटा ने क्या करा, दो वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये आपका क्या दे दिया, एक कैटलिस्ट दे दिया, और उन्होंने कहा कि इस प्रकार के बहुलीकरण, इस प्रकार के जो बहुलीकरण है उसको हम सामान्य दाब पर भी कर सकते हैं। किसकी उपस्थिति में? ये आपका उपस्थिति होगी जिगलर नाटा उत्प्रेरक की, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा जिगलर नाटा उत्प्रेरक क्या है और इस पर बहुलीकरण, ठीक है, जिगलर नाटा बहुलीकरण क्या है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।